गुड मॉर्णी स्टुडेंट बेटा जी आज सी करांगे सूफी कावे वेच शेक फ्रीद जी दे सलोक जेड़े के नहीं पहला एक तो लाके शेता कर ले ही थो उन बाकी इस वीडियो जी कम्प्लीड करांगे हांड सेवन बरते है फ्रीद दा चार गवाईया हांड के चार गवाईया साम लेखा रभू मंगे सिया तु आहो केड़े काम एदे विच हांड के मतलब पाज दोड के साम मतलब सो के मतलब मंगे सिया मतलब मंगेगा आहो केड़े काम जेड़े काम वास्ते तु आया ही एदे विच फ्रीद जी केंदे ने कि पर मातमा ते को लिखा मंगेगा साब ताग मंगेगा कि जड़ा तू काम करन वास्ते आया ही ओत तू काम कीता नी उल्टा तू अपना देन जड़ा है पाज दोड विच गवा दिता ते नाले रात जड़ी सोके गवा जती ते केडे काम वस्तेरा बने हान विच सार विच पे जया है सिरफ नामदान ते नाम सिमरन पजन करन वास्ते ठीक है वीटा ने विच पर सांग लिखांगे एक आवी टोटा सहत माला पुस्तक विच दर्ज शेक फरीद जी दा रच्या एक सलोक है इस सलोक विच फरीद जी मनुख नू दे चार पहर दुनिया दियां चीजानू खटा करन विच दोड़ पाज विच गुवा दिता है ते रात दे चार पहर सोके गुवा दिता है तेनू पता होना चाहिदा है कि रब ने तेरे कोलू हिसाब मंगना है कि तू दुनिया विच किस कामली आया है ते की कारिया है इसल तेनु अपना समान नाम सिम्नन ते नेक कम्मा वीचे लगवना चाहिदा है ठीक है विटा नेस्ट है केंदे फ्रीदा जिन्नी कम्मी ना गुण ते कमडे विसार मत सर मिंदा तीवी साइं दे दरबार एद विच फ्रीद जी केंदे ने के जेड़े काम नहीं चंगे हगे तो कम क्यों करें उनना कम्मानों अपने देलाविचे वसार दो जेड़े काम वीचे रावखोस नहीं आ। अपन विली पर शांगे लिखांगे एक कावी टोटा सहत माल पुस्तक विचे दर्ज शेख फ्रीद जी ती रचना है इस स्लूक वीच उन्ना ने मनुखनू ओकम ना करनदी सला दिती है जिस वीच उसनू कोई आत्मिक लाब न होवे ठीक है ब्याख केंगे फृरीद जी कहन दिहान कि है मनुख जिनना कमा तो तेननू कोई आत्मिक लाब नहीं तेन्नु उन्ना कोजे कमानदा त्याग करना चाहिएदा है जेकर तु इन्ना कोजे कमानदा त्याग नहीं करेंगा तेन्नु राबदे दरबार विच शिर्मिन्दा होना पेवेगा कैन्द मतलव है कि ओ काम करो जिदना तन्नु आत्मीक लाब होए ठीक है नेस्ट है फ्रीदा काले मेडे कपड़े काला मेडा बेस गुन ही पर या मैं फिरा लोक कहे दर्वेश एदे विच फ्रीद जी अपने आपनों सुंभोधित कर दिकेंदेने कि मेरे काले कपड़ें वेके लोकी मेंनों बहुत मतलों दर्वेश बहुत ही उच्छा पोंचे है अ सादू ना समझो संत ना समझो क्योंकि मेरा काले कपड़े ने ते काला मेरा बेड है तो मैं बहुत ही गुना परया बन दा है ठीक है एदे विच अहीं पर सांग लिखांगे एक आवी टोटा सेख फ्रीद द्वारा रच्चित एक सलोग है जो कि सहत माला पुस्तक विच दर जी ंतों विच सादें ही इंगाता ऐता बिखा न र底क में करना ब्रमातम चाले नव्य काले हैं के मेरें पहरा आवा पा में काला हैं पर स्पेडे काले हैनक अब फिकीरां वाले गोन नहीं हां मैं अंदरू गुनाहा नाल पर या फिर दा हां पर संसार दे लोक में नू फिकीर केंदे हां असल विच तर्मी बंदे विच पकांड ते दखावा नहीं हुंदा सबु उस दा अंदर शुद्ध हुंदा है कैंदा मतलव है कि एन्ने जड़े फर मांड तों बिना करनी चाहिदी है एदे विच इस स्लोक वेच आनू फिरीद जी ने एहीं समझाया ठीक है विटा नैस्ट है केंदे फिरीद दा बुरे दा पला कर गुसा मानना हंडाई देरो गुना लगाई पले सब कुछ पाई फिर एदे विच केंदे ने कि फिरीद जी केंदे ने कि हे मिनोखे जेतनों कोई बुरा कहिंदा है तो तो उस प्रती आपने मान वेच बुरा ना पैदा करी कहांद मतले जेतनों कोई बुराई करता है तो ओधे बुरा बुराई वेच ना दे कहांदे कि जेतनों बुराई अपने मान वेच रखेंगा तो तेरी रोग जड़ी दे या, उनुं रोग लग्येगा। नो रोग लग्येगा तो तेरल परमेशर दा वास है, अ कि ओड्या हो एगा, उन्हु चंगानी लगा, क्योंकि तेर tied auction ही जड़ी है, रोग वाली होगी है, तो परमात्मा दे नाम लेंदी वेचे तेरी रुकावट बाएगी ठीक zawungap व्याख किता है । जराव़ि गुस्ता ना लिएंदे इस तरहां तेरी जड़ा श्रीर रहेगा रोग रहेगा मतलो तेरे श्रीर लू कोई रोग नहीं लगेगा जो तेरी बानो विच गुसका नहीं है ते उस विच हर गुण समया जाएगा सब तुए डगुण के रहेता सृ फिर्वेच पर्मातमाद अवास न होएगा ठीक है नेस्ट है फ्रीदा मैं जान्या दुख मुझको दुखी सभी जग उच्छे चड़के देख्या तक कारकार एही अग इस स्लोक विच फ्रीद जी कहने हैं कि मैं सोच दा हां कि मैं ही दुख्यां ठीक है हो और कि हैंनों कोई दोख नहीं है ठीक है जोदो मैं व चहीं परसांग करांगे केंदे कि एह कावी टोटा सेख फ्रीद दा रच्या एक सलोक है जो कि सहत माला पुस्तक विच दर्ज है अते इस सलोक विच फ्रीद जी कहने हैं कि सारा संसार ही दुखानाल पर पूर है व्याख्या इस तरह हैं फ्रीद जी फर मौम देहान कि मैं ए समझदा सी कि केवल मैं ही दुखी है पर असल विच संसार दा ऐसा कोई भी इनसान नहीं है जो दुखी ना होए जदौ मैं अपने दोख्थों जरा उचेरे होके वेख्या क्या सार विच हार जीव दुखी है ते कोई भी इनसान इनना दुखां तो बचिया नहीं रह सकता ठीक है फिर केंदेने फ्रीदा हो बल हारी तिन जंगल जिनना वास ककुरू चुगन थाल वसन रबना शोड़ी पास एद विच फरीद जी केंदे कि मैं उनना जंगली पंशियां त जंगल वेच रेंदेने ठीक है कंकर चुगदेने तर तीते रेंदेने तो पार फेर वी राब बदा जड़ा उनना दे मानवी चुँ अपने राब बदा नू नई वसारते ठीक है अपने मानवी चुँ राब नू नई वसारते अपने मानवेच प्रभूपक्ति नू कर दे पंशियां दिगाल हो रही है जड़े के जंगल विचरें देली ठीक है ये दे विच पर सांग गया है एक आवी टोटा शेक फ्रीदार रच्या होया एक सलोग है जो कि सहत माला पुस्तक विच दर्ज है इस सलोग विच फ्रीद जी ने उन्या पंशियां दी मेमा केती है जीवन गुजार दे हान परनतु प्रबूदा लाड नहीं शड़ दे कैन दा पाव है कि प्रबूदी पक्ती करना नहीं शड़ दे व्याख्या विच लिखांगे फरीत जी फर्मावन दे हान कि मैं उन्ना पनशियां तो कुरुबान जान दा हान जिन्ना दा वासा जंगल राज के खान वाले पर राबनु पुल के बैठे उन्ना बंदियां नालूता पनशियी चंगे ने जो रुखांगे आलने बना के रेंदे होए वी राबनु जाद रख दे हान ठीक है विटा नेस्ट है केंदे कि इक्कू फिक्का ना गाली सबना में सच्चा तनी हियो ना के देही ठान मान के सब अमोल वे reply ए마 विच किया है कि हानो किसे दिन आल कोड़ी फिक नहीं बोलना चाहिए ला क्योंकि सब दे विच सच्या परमात्मा वास करता है जे अहीं अपने किस अपने जबान किसे द ही तोड़ाँगे त्य हाँपने ईह समझांगे विचिदे हान पर मातमा रुपी बहु मुली मोती है जड़ा हर दिमान विच वास करदा उन्हों दोक दिता है ठीक है विटा इदे विच पर संग है यह एक आवी टोटा शेख फरीद रच्या एक सलोग है अते सहत माला पुस्तक विच दर्ज है इस सलोग विच फरीद जी कहें दे हान कि सानू क किसे नल फिक्का नहीं बोलना चाहिदा क्योंकि हर इक दे हिर्दे विच सचा प्रभू आप वास वस्ता है व्याख्या इस तरह हैं फरीद जी कहें दे हान कि हे मनुख तो किसे नल फिक्का एक वी फिक्का बोल ना बोली क्योंकि सारे आदे मना विच सचा रभ वस्ता है फ किका बोल बोल के किसे दा हिर दा ना तोड़ी क्योंकि सारे यांदे मान बहु मुल्य मोती हान मोती क्योंने सारे यांदे मान क्योंकि विच रब दा वास है पाव यह है कि सब दे मान विच बहु मुल्य मोती रुपी रब दा वास हुंदा है ठीक है पेटा एन्ना स्लोकानू तो ही अच्छी तरह कार लेना आज ये स्लोखाडे कंप्लीट हो गेने नेस्ट वीडियो भी चेहीं क्वेस्टिन अंसर करांगे ठीक है पेटा तार तक ठेक कियर